से टकराने की वजह से रूस का ये मिशन फेल हो गया है और ये भी का ज़रा था कि पहले से दरसल कोई टेक्निकल दिक्कात आ रहे थी आलगी रूस के साइंटिस लगातार इस बात का दावा कर रहे थे कि देखे जितनी टेक्निकालिटीज है उन सब को सॉल्व कर लिया लेकिन रूस को ये बहुत बड़ा जटका लगा है तो रूस के वज्यानिकों के चहरे उतर चुके हैं लेकिन इस वक्त जो भारत की उमीदे हैं खासकर इसरो के वज्यानिकों की जो उमीदे हैं वो बहुत जादा बढ़ी हुई है इस वक्त सबसे बड़ी जानकारी हम अप करीब हम पहुंच चुके लेकिन वूस को जो लूना 25 के जरिये जटका लगा है उसको हम किस तरीके से देखें कि देखिए महत्वकांग्शी प्रोजेक्ट था रश्या की भी अगर बात करें उन्चा सालों बाद मून पर अपना कोई मिशन रश्या ने भेजा था 10 अगस को लूना 25 को लॉंच किया गया था और महस 11 दिन में यह लांड भी करने वाला था यानि कि 21 अगस को लांड करने वाला था बनिस्पत हमारे क्योंकि हमारे पूरे अगर बात की जाए तो 40 दिन का दाइन था और यह केवल 11 दिन में लांड करने वाल था इसके कई कारक है लेकिन जिस तरीके से एक दिन से लगाता टेक्निकल ग्लिच की बात आ रही थी बताया जा रहा था कि संपर्क लूना 25 का अपने अर्थ स्टेशन से टूट गया है पचीज के साथ कोई संपर्क रश्या का जो अर्थ स्टेशन है वो साथ नहीं पा रहा है जी रिमा बिल्कुल और जदा बाचीट के लिए हमारे साथ केसदार स्वाइंटिस्ट जो है वो जोड़ चुके हैं सर आपको बहुत-बहुत स्वागत है लेकिन सबसे पहले आपसे टेक्निकालिटी समझना चाहेंगे कहा जा रहा है कि और्बिट फेस बदलनी के दोरान जो है यह क्रेश हो गया देखेए श्पेस में इतने वारियबल्स काम करते हैं इतने धेर सारे कुछ समय से एक-दो भी वारेबल होते हैं जो अगर काम नहीं करके है या एक-दो वारेबल आगे पीछे हो गया हमें जानकारी भी नहीं मिल पाती है अच्छा दूसरी बात है कि जो अंतिम आजे घंटे कर समय रहता है पंदर मिट कर समय रहता है वो बहुत क्रूशर होता है क्योंकि उसमें जो रास कॉस्मों से वो जमी सभी नियासित नहीं करवाता है वो अर्टिफिशल इंटेलिजेंस के दौरा की वहां पर उसके वीतर में काम कर सकता था तो जो इस्थिती हुई वो इस्थिती है हुई उसे एक रास्टे पर चलना था उस रास्टे से वो बटक लिया किसी कारन से बटक लिया इन लोगों ने उसको वापस लाने की कोशिश की वापस लाने की लाक कोशिशों के वादू वह भाउपस नहीं लापाई उस दाख्ते पर वह अन्टता क्या हुआ क्या दिशा जैसे जाना था वैसे चला गया और टास्टेर जया तो वो इस कार्म से हुआ होगा कि gravity moon के उपर में जो होती है तंड्रमा के उपर में होती है वो इतने different होती है तो वो पता नहीं चल पाता है दूसरा, वो सहसान पर plाजिमा कैसे काम कर रहा है क्या में कर रहा है वो बहुत अप चीज़े हैं गरम चीजे हैं वो इस पता नहीं चल पाता है तो अंतिम अवस्था में या अंतिम उतरने के पहले कौन कौन से परस्थिति आई होगी एक पता नहीं चल पाया दूसरा कि जब उसे मनुवर करने के कोशिश कर रहे हैं मनुवरी करने में कोई अमर्जन्सी सिटूशन आई और वो मनुवर नहीं कर पाया तो सौक्वेन में भी हो सकता है कहीं कुछ गरबड़ी हो गई हो तो यह किसी कोई पता नहीं है अब पर रिपोर्ट आने पर ही बालुम जब पाएगा लेकिन कुल मिलाज इलाकर यह है कि चंद्रमा पर लैंड करना इतना अतान नहीं है अब सूचिए लुना टेक्निकली कितना अडवांस था उसमें वहां एक साल तक वहां बढ़ता उसमें जेसी भी तरह के कुछ-कुछी जे इंस्ट्रुमेंट पिचे जो वहां पर खोद खोद कर घटा कर जाएगा वहां के मिट्टी निकारता और तो और वहां पर गरं में भी मतलत कि 1500 degree centigrade में भी सर्वाइव करता और माइस 200 degree centigrade में भी सर्वाइव करता है रश्या का एक्पिरियंस देखिए और रश्या का यहार देखिए कि रूस ने इतने दिनों तक अपने स्पेस रोग्राम पर रखा, इस स्पेस स्टेशन जला रहता, तब भी नहीं हो पाया, तो इस रोग का उस रूप में रूप लबदी देखें, तो अभी तक सेच्छ में पूप तक यूप लग नहीं है